शुभकामना समस्त विश्ववासियों को है। भारत की पवित्र मिट्टी से जो आसुरी शक्ति का खात्मा और दैवी शक्ति का प्रादुर्भाव होता है, यहाँ भारतवर्ष में प्रतिदिन कोई न कोई पर्व मनाए जाते हैं। ये वसंतोत्सव है, वासंतिक रंग है गैरिक वस्त्र। वसंत का मतलब होता है कि आदमी हर्ष विषाद से मुक्त हो। ये वसंत रंग, ये गेरुआ भगवा वस्त्र सन्यासियों का वस्त्र है। सन्यास का मतलब होता है हमेशा मस्त रहने वाला। तो जैसे इस बसंतोत्सव में अभी हम लोग मिथिला में और उत्तर भारत में उनतीस तारीख को होली मना रहे हैं और वाराणसी में रंग एकादशी के दिन भस्म से होली होता है। उसी प्रकार भारत के विभिन्न हिस्सों में ये तो ये देवताओं की धरती है, देवभूमि है, यहाँ तो प्रतिदिन कोई न कोई पर्व मनाए जाते हैं, परंतु सभी पर्वों के मूल में एक ही अवधारणा होती है और एक ही चीज़ से ओतप्रोत होता है, आसुरी शक्ति का विनाश और दैवी शक्ति का उद्भव। तो इस तमाम विश्ववासियों को भारत की ओर से हम ये संदेश देना चाहेंगे कि इस वासंतिक वस्त्र में और इस वासंतिक जो रंग होता है गुलाल का, सब कुछ कुछ न कुछ बसंत का रंग लिए रहता है और ये होली भी बसंत के मौसम में होता है। तो सभी लोग तमाम हर्ष विषाद भूलकर, मिलजुल कर, आपसी सद्भाव में, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई के भाव के परिकल्पना में जो भारत की अवधारणा है, जो भारत की आध्यात्मिक चिंतन है, उस आध्यात्मिक चिंतन के अनुरूप संपूर्ण विश्ववासी हर्ष उल्लास के साथ महापर्व होली मनावे। और मेरी शुभकामना है कि सबका कल्याण हो, विश्व का कल्याण हो, धर्म की जय हो, अधर्म का नाश हो, विश्व का कल्याण हो। हर हर महादेव।